विगत कई वर्षों से जब जब भारत में संसद का सत्र चलता है तब तब विदेश में कोई ना कोई रिपोर्ट छपती है। ये संदेह बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संसद सत्र के दौरान एक अव्यवस्था का वातावरण उत्पन्न किया जाए। ये वही लोग हैं जिन्होंने एक साल पहले कहा था एलआईसी डूब गया, इन्होंने कहा था एसबीआई डूब गया, इन्होंने कहा था एचएएल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स डूब गया। हमेशा कांग्रेस विदेशी कंपनियों के साथ क्यों खड़ी रहती है? आज से नहीं, 30-40 साल पहले से। विदेश के संस्थानों से यह कौन सा याराना है कि भारत के आर्थिक संस्थान के हर विषय के ऊपर आपका निशाना है? पता था कि संसद सत्र के दौरान ही वो रिपोर्ट आनी थी और यह मैं इसलिए देश के प्रबुद्ध लोगों से कहना चाहता हूं, विगत कई वर्षों से जब जब भारत में संसद का सत्र चलता है तब तब विदेश में कोई ना कोई रिपोर्ट छपती है। याद करिए, BBC की डॉक्यूमेंट्री संसद सत्र शुरू होने से ठीक पहले आई थी। जनवरी में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट बजट सत्र शुरू होने से ठीक पहले आई थी। कभी रिलीजियस फ्रीडम की रिपोर्ट आती है, कभी किसानों को लेकर कमेंट आता है विदेश से, तो कभी ग्रेटा थनबर्ग का स्टेटमेंट। ये सारे सीक्वेंस जाके देख लीजिएगा, संसद सत्र के दौरान ही आते हैं। और आज बरबस विपक्ष ने जब संसद सत्र का विषय उठाया तो ये और साफ हो गया कि इसका मतलब यह संदेह बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संसद सत्र के दौरान एक अव्यवस्था का वातावरण उत्पन्न किया जाए। और यह बात हम गंभीरता से कह रहे हैं कि विपक्षी दल भारत में अस्थिरता और अराजकता उत्पन्न करना चाहते हैं, क्योंकि अभी हाल ही में संपन्न चुनाव भारत के इतिहास के इकलौते चुनाव थे जब सात समंदर पार से बैठे हुए किसी धन कुबेर ने कहा, जॉर्ज सोरोस ने, कि मैंने एक बिलियन डॉलर रखे हुए हैं भारत में मोदी जी की सरकार को हटाने के लिए। कोई एक घटना होती तो किसी देश का बयान आ जाता है, तो कभी कोई रिपोर्ट आ जाती है। तो हमारी समझ में ये नहीं आता है कि ये सारी बातें, और फिर वो विदेश में जाकर ही राहुल गांधी जी अनेक प्रकार की चीजों की अपेक्षा करते हैं। कांग्रेस और विपक्ष के नेता जाके विपक्ष से अपेक्षा करते हैं कि भारत में हस्तक्षेप किया जाए। और मैं पुनः गंभीरता के साथ कहना चाहता हूं कि भारत के अंदर यह आर्थिक अराजकता उत्पन्न करना चाहते हैं भ्रम के द्वारा, चाहे विषय भारत सरकार की कंपनी का हो या कोई निजी कंपनी का हो। ये वही लोग हैं जिन्होंने एक साल पहले कहा था एलआईसी डूब गया, इन्होंने कहा था एसबीआई डूब गया, इन्होंने कहा था एचएएल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स डूब गया। फैक्ट यह है कि एलआईसी ने पिछले तिमाही में 17,000 करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है, जो ऑल टाइम हाई है। स्टेट बैंक ऑफ India ने पिछले तिमाही में 21,000 करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है, जो प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों की कंपनीज में मिला के ऑल टाइम हाई है। एचएएल ने 29,000 करोड़ का रेवेन्यू 2023-24 में आया। अब सेबी के ऊपर अटैक है।
मैं पूछना चाहता हूं कि आप ये कर कर क्या काम करना चाहते हैं, और मैं जिम्मेदारी के साथ कहता हूं, सिर्फ फैक्ट सामने रख रहा हूं, हमेशा कांग्रेस विदेशी कंपनियों के साथ क्यों खड़ी रहती है, आज से नहीं 30-40 साल पहले से। यह बताइए, उन्नीस सौ चौरासी में यूनियन कार्बाइड के एंडरसन को इन्होंने हवाई जहाज में बैठ के भगाया था, यूनियन कार्बाइड के साथ कौन खड़ा था? कांग्रेस। बोफोर्स के साथ कौन खड़ा था उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में? कांग्रेस। अगस्ता वेस्टलैंड के साथ कौन खड़ा था? कांग्रेस। चेक पिस्टल्स वाली कंपनियों के साथ कौन खड़ा हुआ था? कांग्रेस। और बीबीसी के साथ कांग्रेस, हिंडनबर्ग के साथ कांग्रेस। और मैं फिर भी कहूंगा, राहुल गांधी जी एक ब्रिटिश कंपनी में काम भी कर चुके हैं जिसका नाम था बैकॉप्स। तो आज हम विपक्ष से पूछना चाहते हैं कि विदेश की संस्थाओं और विदेश में छपने वाली चीजों में, और आपको ध्यान हो केजरीवाल जी ये भी बोल चुके हैं कितना मुश्किल होता है न्यूयॉर्क टाइम्स में छपवाना, ये वर्ड है उनका ऑन रिकॉर्ड। तो मैं पूछना चाहता हूं एक लाइन में कि ये विदेश के संस्थानों से ये कौन सा याराना है कि भारत के आर्थिक संस्थान के हर विषय के ऊपर आपका निशाना है।
सर, ऑपोजिशन जेपीसी है इस मुद्दे पे, क्या कहेंगे?
देखिए, अपोजिशन पहले भी इस विषय पे बात करती रही, जेपीसी का अधिकार जब एक बिंदु मैं और भी कहना चाहूंगा, जो संसद सत्र के दौरान की उन्होंने बात कही, तो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में तय हुआ कि संसद सत्र का सत्रावसान होगा। मैं स्वयं भी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी का मेंबर हूं, तो बताइए कांग्रेस के लोग तो उसमें थे। तो अब सत्र का अवसान सबसे विचार करके हुआ, उसके बाद इससे कनेक्शन एक बात बहुत साफ हो जाती है कि उनको इस बात क्या की तैयारी थी या आशा थी कि सत्र के दौरान ये रिपोर्ट आनी चाहिए, शायद वो लोग किसी कारणवश चूक गए होंगे।
एक आखिरी सवाल सर, ऑपोजिशन कि सेंटर को पता था ये रिपोर्ट आने वाली है, इसीलिए सत्र जल्दी खत्म कर दिया गया।
नहीं, मैंने तो आपको बता दिया, ये आज नहीं पिछले 4-5 सालों में बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री, 2023 में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, चाहे रिलीजियस फ्रीडम की रिपोर्ट हो, ग्रेटा थनबर्ग का बयान हो, किसानों के ऊपर बयान हो, ये सब के सब संसद सत्र के दौरान आए हैं। तो मैं पुनः कहना चाहता हूं कि विदेशी कंपनियों से कांग्रेस का रिश्ता पुराना है, इसलिए भारत के हर आर्थिक संस्थान पर लगाना निशाना है और इसके द्वारा किसको फायदा पहुंचाना है यह भारत की प्रबुद्ध जनता को निश्चित रूप से समझ में आना है।